Welcome to ABC Kampus. आज हम Business Law में ICAP के Spring 2022 के अटेम्प्ट से एक पास्ट एग्जाम का क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, Xenon Bank Limited. तो क्वेश्चन के तीन पार्ट्स हैं और स्टेप वाइज ज़रा तीनों पार्ट्स को पहले जनरली डिस्कस करते हैं और फिर इसका आंसर ड्राफ्ट करेंगे। पहला पार्ट देखते हैं। Amir drew a cheque in favour of Ghalib Mahmood on Xenon Bank Limited. He crossed the cheque specially to be paid into Rhenium Bank Limited. The check was stolen from Ghalib's wallet and before theft, theft was revealed, check was deposited in favor of another person having the same account title. यानी एक ऐसे बंदे के अकाउंट में जमा करवा दिया गया कि उसका नाम भी गालिब महमूद ही था, आ, तो नाम बिल्कुल सेम था लेकिन वो एक्चुअल जिसको पेमेंट मिलनी चाहिए थी वो वाला पर्सन नहीं था। Into his account maintained with Rhodium Bank Limited. ये जहन में देखें कि ये RDBL है और वो RNBL है, ये सेम बैंक नहीं है। Under the Negotiable Instrument Act 1881, discuss whether XBL would be liable, जो बैंक है would be liable to the true owner if the check was cleared and funds were transferred to RDBL. तो इसमें देखें कॉन्सेप्ट ये है कि ये पेमेंट तो आउट ऑफ ड्यू कोर्स समझी जाएगी। जब स्पेशल क्रॉसिंग होती है तो स्पेशल क्रॉसिंग का मतलब होता है कि जो बैंक अकाउंट मेंशन है उसी के अंदर पेमेंट होनी चाहिए थी, उसके अलावा किसी और बैंक के, आ, के अंदर पेमेंट अगर होगी तो वो प्रॉपर कंसीडर नहीं होगी। तो RDBL के अंदर पेमेंट ये होगी कि जो कर दी गई है तो ये प्रॉपर पेमेंट नहीं है, तो yes XBL would be liable. लेकिन इसमें कुछ एक्सेप्शंस भी हैं। वो एक्सेप्शंस ये होती हैं कि अगर चेक पेमेंट के लिए प्रेजेंट किया गया था और वो क्रॉसिंग उस पर अपेयर नहीं हो रही थी या उसकी जो क्रॉसिंग है उसको आल्टर या ऑबिल्ट्रेट कर दिया गया था और XBL ने जो चेक की क्लियरिंग की है वो गुड फेथ और विदाउट नेग्लिजेंस की है, ये सब चीज़ें पूरी हो रही हों तो फिर XBL की लाइबिलिटी नहीं होगी, वरना जो नॉर्मल हमारा आंसर है वो ये है कि उसकी लाइबिलिटी होगी। अब पार्ट बी देखते हैं। Assume that in A above, अब कुछ चेंज है, the stolen check was deposited in favor of another person having the same account title Ghalib Mahmood into his account maintained with Rhenium Bank Limited. अब ये जो सिनेरियो है इसके अंदर तो देखें बैंक का नाम सेम है, तो अब स्पेशल क्रॉसिंग जो थी उसके मुताबिक ही चेक डिपॉजिट हुआ है, उसके मुताबिक ही पे हुआ है। तो अगर XBL ने जो है वो पेमेंट गुड फेथ और विदाउट नेग्लिजेंस में की है तो फिर इसका मतलब है कि ये पेमेंट, अ, जो है वो इन ड्यू कोर्स समझी जाएगी और इसके अंदर जो है, अ, कोई लाइबिलिटी राइज नहीं होगी। इसमें वो पूछ क्या रहे हैं कि under the instru-, uh, negotiable instrument discuss the implications और R N B L if the cheque is cleared and funds were received in R N B L. तो जो कलेक्टिंग बैंकर है अगर उसने गुड फेथ और, अ, विदाउट नेग्लिजेंस पैसे रिसीव किए हैं तो उनकी कोई लाइबिलिटी नहीं होगी, ये इनकी तरफ से ओके समझा जाएगा। लेकिन ऑब्वियसली अगर ये भी उस गालिब महमूद के साथ मिले हुए थे फंड्स को रिसीव करने में और इन्हें पता था कि टाइटल डिफेक्टिव है तो फिर इनकी लाइबिलिटी होगी, और अगर पता नहीं था गुड फेथ में किया इन्होंने काम तो इनकी कोई लाइबिलिटी नहीं होगी। सी पार्ट स्ट्रेट फॉरवर्ड है कि explain the circumstances in which a banker must refuse payment of a cheque. एक चेक की पेमेंट लाजमी तौर पर बैंक को रिफ्यूज़ करनी होती है। तो लॉ में इसके दो डिफरेंट सेक्शन में, अ, टोटल मिलाकर चार सिनेरियो हैं। अ, एक तो ये कि जब अगर स्पेशली क्रॉस हो जाए मोर देन वंस तब बैंकर को लाजमी रिफ्यूज़ करना होता है, और तीन सिनेरियो इसके अलावा हैं जैसे कस्टमर की डेथ या पेमेंट को स्टॉप कर दिया जाए या कस्टमर जब इंसॉल्वेंट हो जाए। तो इन तीनों पार्ट्स का आंसर अकॉर्डिंगली अब हम, अ, जो है वो ड्राफ्ट करते हैं। तो पार्ट ए के अंदर हम बात करेंगे कि जिस बैंक ने पेमेंट कर दी और चेक स्पेशली क्रॉस था, तो XBL cleared the cheque and funds were transfer to RDBL। ये एक ऐसा बैंक है जिसको चेक जिसके नाम पर क्रॉस नहीं हुआ था, चेक क्रॉस हुआ था आरएनबीएल के नाम पे, पेमेंट कर दी गई आरडीबीएल को, तो एक्सबीएल की तरफ से ये डिफॉल्ट है। In that case XBL shall be liable to Ghalib Mahmood, जो ट्रू ऑनर है, असल वाला Ghalib Mahmood, for any loss he may sustain owing to wrong clearance of cheque because it will be considered to have been paid out of due course. Payment in due course नहीं है, payment out of due course है ये। हाँ, एक्सेप्शन इसकी ये है कि लाइबल कब नहीं होगा अगर जो पेमेंट की गई है वो ऐसे चेक पर की गई है जो कि क्रॉस अपेयर ही नहीं हो रहा था, did not appear to be cross, या उस पर जो क्रॉसिंग थी उसको भी अल्टर किया गया था और, अ, जो है इस अदरवाइज देन एज ऑथराइज, यानी उसकी अल्ट्रेशन की गई थी, और चेक की जो क्लियरिंग हुई है वो गुड फेथ और विदाउट नेग्लिजेंस में हुई है, तो फिर लाइबिलिटी नहीं होगी। तो इसमें दोनों आंसर्स हैं, यानी बेस, अ, या कह लें कि डिफॉल्ट आंसर तो हमारा यही है कि लाइबिलिटी होगी एक्सबीएल की, लेकिन अगर ये एक्सेप्शन अप्लाई हो रही है तो फिर लाइबिलिटी नहीं होगी। दूसरा पार्ट ये था कि अगर, अ, चेक आरएनबीएल में ही डिपॉजिट किया गया जिस पर जो है उसको शो किया गया था, जिसका नाम बैंक का मेंशन किया गया था, और उन्होंने कलेक्शन करके दी है, तो क्या कलेक्शन, अ, करके देने वाले बैंक की कोई लाइबिलिटी होगी, उसके लिए क्या इंप्लीकेशन होगी? तो उसका आंसर ये है कि उनकी कोई लाइबिलिटी नहीं होगी। अगर उन्होंने गुड फेथ में पेमेंट की है, विदाउट नेग्लिजेंस की है, तो shall not incur any liability.
इवन इफ कस्टमर का कोई टाइटल नहीं था या डिफेक्टिव टाइटल था। तो इसमें इंपॉर्टेंट बात सारी क्या है, गुड फेथ की। अगर बैंक आर एन बी एल भी उसके साथ मिला हुआ था तो फिर तो आर एन बी एल की लाइबिलिटी होगी, वरना आर एन बी एल ने तो गुड फेथ में अपने क्लाइंट के लिए एक चेक की पेमेंट की है, उस पर नाम भी आर एन बी एल का लिखा हुआ था तो आर एन बी एल रिकवर कर सकता था और उन्होंने उसी प्रोसेस को फॉलो किया। So there is no issue. Part C की बात करते हैं तो वो सिचुएशन जिसमें banker must refuse payment of cheque. तो एक तो ये कि जब कस्टमर की तरफ से काउंटरमेंड ऑफ पेमेंट आ जाए, यानी कस्टमर कॉल करके या इन्फॉर्म किसी भी वे में इन्फॉर्म कर देता है कि जी इस चेक की पेमेंट स्टॉप कर दें, तो फिर बैंक को लाजमी स्टॉप करनी चाहिए। या बैंक को नोटिस मिलता है कस्टमर की डेथ का, तो फिर उसके अकाउंट से पेमेंट नहीं करनी चाहिए। या नोटिस मिलता है कि कस्टमर जो है वो इंसॉल्वेंट एडजुडिकेट हो गया है, तो फिर भी उसके अकाउंट से पेमेंट नहीं होनी चाहिए। और ऐसा चेक जो स्पेशली मोर देन वंस, एक बार क्रॉस हुआ है specially, then okay, more than once cross हुआ है स्पेशली, तो उसमें सिर्फ एक इसकी भी एक एक्सेप्शन है वैसे कि अगर एजेंट को कलेक्शन के लिए देते हैं तो वो हो सकता है, अदरवाइज अगर हुआ हुआ है वो cross specially more than once तो फिर उसकी पेमेंट लाजमी रिफ्यूज करनी है। तो ये टोटल चार पॉइंट्स इसमें भी बनते हैं। So that's all for today, have a good day.